Welcome learners, this is your mentor, teacher and friend here. Chapter number three चल रहा है, KVS TGT का सिलेबस NCERT डिस्कस कर रहे हैं। आज का चैप्टर है टैरोज रिवार्ड। ये एक जापानी स्टोरी है और इस स्टोरी में एक लविंग सन की केयर को, केयर को दिखाया गया है और किस तरह से वो अपने पेरेंट्स की विशेस को फुलफिल करने के लिए बहुत सारी मेहनत करता है और बदले में उसके एक अनएक्सपेक्टेड हेल्प की जाती है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। A young woodcutter named Taro lived with his mother and father on a lonely hillside. एक जवान लकड़हारा जिसका नाम टैरो है, वो अपने माता और पिता के साथ में एक लोनली सी हिल साइड पे, पहाड़ियों पे रह रहा है। All day long he chopped wood in the forest, और वो पूरा दिन, सारा दिन लकड़ियों को चॉप्ड करता रहता है जंगल में। चॉप्ड का मतलब होता है कट इनटू पीसेस, छोटे छोटे टुकड़ों में कटिंग करना। ठीक है। Though he worked very hard, यद्यपि वो बहुत कठिन परिश्रम करता है, किया, पास्ट में सेंटेंस आपका, okay. He earn very little money, फिर भी वह बहुत कम कमा सका, ठीक है, कमाया। This, just a minute, okay, this made him sad, ये उसको काफ़ी दुखी बनाया। क्या दुखी बनाया कि वो इतनी मेहनत करता है फिर भी उसको उस, उसकी मेहनत के अकॉर्डिंग अर्निंग नहीं हो पाती है। ठीक है। For he was a thoughtful son and wanted to give his old parents everything they needed. और इस तरह से वो काफ़ी चिंतित सन रहता है और वो चाहता है कि वो अपनी ओल्ड पेरेंट्स की सभी विशेष को, सभी नीडेड को फुलफिल कर सके। ठीक है। On evening when Taro and his parents were sitting in the corner of their hut, a strong wind began to blow. एक शाम को जब टैरो और उसके पेरेंट्स बैठे हुए थे एक कॉर्नर में घर के, तो एक स्ट्रॉन्ग विंड, एक काफ़ी ज़ोर का तूफान शुरू हो गया, चलने लगा और वो इतना तेज़ चलने लगा कि वो साउंड देने लगा। ठीक है। थ्रू द क्रैक्स, जो क्रैक्स घर में जो छोटी छोटी सी दीवारें, जो छोटा गैप था दीवारों में, उसमें से ये साउंड आने लगा। ठीक है, इतना ज़ोर का तूफान था। The hut and everyone felt very cold, तो सबको काफ़ी ज़्यादा ठंडक लगी। ठीक है। सडनली टैरोज फादर सेड, और उनके जो पिता थे टैरो के, वो बोले, I wish I had a cup of sake. Sake मत पढ़िए, इसको साकी पढ़िए, ठीक है, क्योंकि साकी एक जापानी अल्कोहल ड्रिंक का नाम हो सकता है। ठीक है जी, बिल्कुल। तो उसके फादर कहते हैं कि मैं, अ, काश मुझे एक कप साकी का मिलता, जिससे it would warm me and do my old heart good. ये मुझे गर्म रखता और मेरे, मेरे हृदय को भी अच्छा बनाए रखता। ठीक है। This made Taro sadder and than ever, for the heart warming drink called sake was very expensive. और इससे जो टैरो था वो काफ़ी सैड हो गया, और वो ये जो ड्रिंक थी वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव थी, इसलिए वो जो है काफ़ी ज़्यादा सैड हो गया और वो अपने पिता का हृदय जो है वो वार्म रखना चाह रहा था। ठीक है। How do I earn more money, मैं और पैसे कैसे कमा सकता हूँ और ज़्यादा मनी कैसे पा सकता हूँ, ही आस्क्ड हिमसेल्फ, अपने आप से उसने पूछा। ठीक है। How do I get a little sake for my poor father, okay, वो पूछा अपने आप से कि कैसे मैं अपने पिता के लिए और ज़्यादा, मतलब मैं अपने पिता के लिए कैसे साकी कमा सकता हूँ। ठीक है, थोड़ी सी भी साकी कैसे कमा सकता हूँ। He decided to work harder than before, उसने डिसाइड किया कि वह पहले से ज़्यादा कठिन परिश्रम करेगा। Next morning Taro jumped out of bed earlier than usual and made his way to the forest. अगली सुबह टारो जम्प्ड ऑफ, वो उठ, उठा बिस्तर पर से, then usual, जैसे कि वो उठता था उससे उससे पहले उठा, और made his way to the forest, और वो जंगल की तरफ चला गया। He chopped and cut, chopped and cut, वो काटता गया काटता गया। एज the sun climbed, वो तब तक काटता गया जब तक सर, सन जो है, जो सूरज है वो चढ़ नहीं गया तब तक, यानी कि दोपहर होने तक। And soon he was so warm that he had to take off his jacket, और जल्दी ही वो इतना ज़्यादा हीट फील करने लगा, गर्म फील करने लगा अपने आप को कि उसने अपनी जैकेट को टेक ऑफ कर दिया। ठीक है। His mouth was dry, उसका जो मुंह था वो सूख चुका था। And his face was wet with sweat, उसका जो मुंह था वो काफ़ी सूख गया था, उसका फेस जो है वो भीग गया था, पसीना आने लगा था। ठीक है। My poor old father, मेरे प्रिय बूढ़े पिताजी, ही थॉट, उसने सोचा, if only he was as warm as I, काश वो इतने गर्मी महसूस कर पाते जितना कि मैं कर रहा हूँ। ठीक है। And with that he began to chop even faster, और ऐसा कुछ कह करके वो फिर से अपना चॉपिंग करना, तेज़ी से चॉपिंग करना शुरू कर देता है। Thinking of the extra money he must earn to buy the sake to warm the old man's woman. तो ये सोचते हुए कि इससे मुझे ज़्यादा पैसे मिलेंगे और जिससे मैं ज़्यादा कमा सकूँगा, फिर साकी खरीदूंगा, अपने पिताजी की हड्डियों को गर्म रख सकूँगा। ठीक है। Then suddenly Taro stopped chopping, और वो सडनली जो है चॉपिंग करना रोक देता है। What was that sound he heard, उसने ये कैसी आवाज़ सुनी? Could it be, हो सका, हो सकता है, could it possibly be running, rushing water, हो सकता है कि ये बहते हुए पानी की ध्वनि रही हो, जो उसने साउंड सुना वो बहते हुए पानी का साउंड रहा होगा। Taro could not remember ever seeing or hearing a rushing stream in that part of the forest. Taro ने कभी भी जिस जगह पे वो था उस जगह पे उसने कभी भी जो आ, आ, पानी की जो धारा है, यानी पानी का बहता हुआ साउंड उसने कभी इस जगह पे नहीं सुना था, ना तो उसको कोई या, कभी याद था कि उसने सुना हुआ हो इस जगह पे पानी की आवाज़। ठीक है। He was thirsty, वो बहुत प्यासा था। The axe dropped out of his hand, और उसके हाथों से जो कुल्हाड़ी थी वो फिसल गई, ठीक है। And he ran in the direction of the sound. तो वो क्या किया, वो दौड़ा किधर, साउंड के डायरेक्शन में, जहाँ से आवाज़ आ रही थी। Taro saw a beautiful little waterfall hidden behind a rock. तो जो टैरो था उसने एक ब्यूटीफुल सा झरना देखा जो कि पहाड़ों के पीछे से जा रहा था। नीलिंग एट ए प्लेस, घुटनों के बल बैठ करके, where the water flowed quietly, वो जो है बैठ गया वहाँ पे जहाँ पे जो पानी था वो शांति से बह रहा था। जी जी, जहाँ पे पानी बह रहा था वो वहाँ पे शांति से बैठ गया। He cupped a little in his hands, उसने अपने हाथों से कप्ड ए लिटिल यानी कि अपने मुंह तक जो है पानी का जो पानी जो है अपने हाथों में लिया, अपने फेस तक ले गया वो, ठीक है। And put it to his lips, अपने लिप्स तक जो है वो पानी का पानी को ले गया, ठीक है। वॉज it water, क्या ये वाटर था? और वॉज it साकी, क्या ये साकी था, ये पानी था या साकी था? He tasted it again again, वो बार बार जो है इसको स्वाद चखता, टेस्ट लेता। And always it was the delicious sake instead of cold water, और बार बार ही उसको डिलीशियस टेस्टी सा साकी का टेस्ट आता, आ, किसके अलावा, ये ठंडे पानी के बजाय उसको जो है डिलीशियस साकी का ही टेस्ट महसूस हो रहा था। Taro quickly filled the pitcher he had with him and hurried home. तो टारो जो है वो जल्दी से भर लेता है अपने पिचर को। पिचर का मतलब होता है घड़ा, ठीक है। ही हैड विद हिम, जो उसके साथ था, और वो जल्दी से घर चला गया। The old man was delighted with sake. तो जो बूढ़े पिताजी थे वो साकी को देख करके काफ़ी खुश हो गए। After only one swallow of the liquid he stopped shivering and did a little dance in the middle of the floor. सिर्फ एक घूंट पीते ही लिक्विड का जो वो ले गया था उसको एक घूंट ही पीते उनका जो बूढ़े पिताजी थे उनका कांपना, शिवरिंग कांपना बंद हो गया। And did a little dance, और उन्होंने खुशी में डांस भी किया ज़मीन पे, ठीक है। That afternoon a neighbour stopped by for a visit. तो एक पड़ोसी आया दोपहर में उनके पास में एक विजिट के लिए। तो Taro's father politely offered her a cup of the sake. तो जो टैरो के पिताजी थे उन्होंने विनम्रता से उनको ऑफर किया नेबर को एक कप ऑफ साकी, ठीक है। The lady drank it greedily. तो जो लेडी थी, जो नेबर थी, उसने इसको पिया बहुत ही लालचवश, ठीक है, मतलब लालच था जो मतलब जी ग्रीडली लालच करके उसने जल्दी से पिया। And thank the old man, और ओल्ड मैन को धन्यवाद दिया। Then Taro told her the story of the magic waterfall. तब टैरो ने अपनी ये जो मैजिक वाटरफॉल की स्टोरी थी इसको सुनाना शुरू किया। Thanking them for the delicious drink, तो धन्यवाद देते हुए डिलीशियस ड्रिंक के लिए वो जल्दी में चली गई। By nightfall she had spread the story throughout the whole village. ये रात ही भर में उसने ये सारी स्टोरी पूरे गांव वालों तक फैला दी, यानी बता डाले, ठीक है। That evening there was a long procession of visitors to the woodcutter's house. और इस तरीके से एक अच्छा खासा जमाव जो है वुड कटर के हाउस के सामने शुरू हो गया, यानी कि भीड़ होना, इकट्ठे जुलूस इकट्ठा होना शुरू हो गया, ठीक है। Each man heard the story of the waterfall and took a sip of the sake. हर किसी ने जो है इन, इनकी जो है ये वाटरफॉल की स्टोरी सुनी और एक सिप जो है साकी का पिया। In less than an honour sorry an hour the pitcher was empty और जल्दी ही जो पिचर था, जो कि सबको एक एक घूट पिलाते पिलाते वो ख़त्म हो गया। ठीक है? Next morning Taro started for work even earlier than the morning before तो दूसरे दिन जो टैरो था उसने शुरू किया का, आ, काम पर जाने के लिए वो जल्दी उठा और द मॉर्निंग बिफोर जैसे कि वो पहले उठा पहले उठता था उससे पहले वो वहाँ पे गया मतलब काम करने वाले प्लेस पे गया। He carried with him the largest pitcher he owned तो वो अपने साथ क्या ले गया? बहुत बड़ा सा घड़ा ले गया था, ठीक है, जो उसके पास था। For he intended first of all to go to the waterfall तो वो सबसे पहले वाटरफॉल के पास गया। When he reached it जब वो वहाँ पे पहुँचा he found to his great surprise all his neighbours there तो वो क्या पाता है कि जो एक वो क्या पाता है कि जो नेबर्स हैं वहाँ पे ऑलरेडी मौजूद हैं। They were carrying pitchers jars buckets anything they could find to hold the magic sake तो उसने देखा कि जो नेबर्स थे वो ऑलरेडी घड़े या जार या बाल्टियाँ जो भी उनके पास मौजूद था, वो सबको लेने के लिए मैजिक साकी को लेने के लिए वहाँ आ गए हैं, पहुँचे हुए हैं। Then one village knelt and held held his mouth under the waterfall to drink तो एक आद, एक विलेजर जो है गाँव का आदमी, वो बैठा घुटनों के बल और जो है उसने अपना मुँह से जो है वाटरफॉल तक, मुँह को जो है अपने वाटरफॉल तक लगाया और पिया। ही ड्रैंक अगेन अगेन वो फिर से पीता गया पीता गया। एंड then shouted angrily और फिर वो गुस्से से चिल्लाया वाटर नथिंग बट वाटर पानी कुछ नहीं है, बस पानी है। अदर्स आल्सो ट्राइड औरों ने भी ट्राई किया but there was no sake only cold water लेकिन कुछ भी वहाँ पे साकी नहीं था, बस खाली ठंडा पानी था। जी। We have been tricked हम सबको छला गया है। ट्रिक्ड का मतलब होता है ना, धोखा देना, ठीक है? ट्रिक से बना है trickster tricky okay shouted the villagers ऐसे गाँव वाले चिल्लाए वेयर is taro taro कहाँ है? Let us down let us drown him in this waterfall चलो हम सब उसको वाटरफॉल के पास ढूंढते हैं। But Taro had been wise enough to slip behind a rock when he saw how things were going. He was now uh, nowhere to be found. तो जो टारो होता है ना वो ये सब देख रहा होता है बहुत बुद्धिमानी से और वो छुप जाता है पत्थर के पीछे। ये सब जब तक चलता रहता है ठीक है? और उसको कोई ढूंढ नहीं पाता है टारो को। म्यूटरिंग देयर एंगर म्यूटरिंग का मतलब होता है कि धीरे धीरे कुछ बोलना बड़बड़ाना कह सकते हैं इसको। जी बिल्कुल। तो हाँ अटरिंग बोलिए बड़बड़ाना बोलिए ओके चलेगा। There anger तो अपने गुस्से को सब लोग बड़बड़ाते हुए बोलते हुए एंड डिसअपॉइंटमेंट और जो हताश होते हुए the villagers left the place one by one जितने भी गाँव वाले थे धीरे धीरे करके एक एक करके वहाँ से चले गए। Taro came out from the healing place hiding place तो जो टारो था ना वो छुपे हुए प्लेस से बाहर निकला। वॉज it true क्या ये सत्य था? ही वंडर्ड वो चौंका। Was the sake dream क्या साकी केवल स्वप्न था मेरे लिए?
Once more he caught little liquid in his hand and put it to his lips. उसने एक छोटा सा मतलब आ, उसने अपने हाथों से जो है थोड़ा सा लिक्विड लिया और उसको जो अपने होठों से लगाया, ठीक है। It was the same fine sake, और ये बिल्कुल पहले की जैसे ही साकी निकली। टू the thoughtful सन, तो जो थॉटफुल सन था, the magic waterfall gave the delicious sake, तो उसको ये जो मैजिकल वाटरफॉल था वो उसको डिलीशियस साकी दिया, ठीक है। टू एवरीवन एल्स, क्या सब लोग गलत थे? It gave only cold water उनको, uh, या केवल कोल्ड वाटर उनको मिला? The story of Taro and his magic waterfall reach the emperor of Japan, ठीक है। तो ये जो स्टोरी थी ना टारो की, ये मैजिकल वाटरफॉल की, ये जो है एम्परर जो जापान के थे उनके पास पहुँचती है story. He sent for the young wood cutter and rewarded him with twenty pieces of gold for having been so good and kind. तो उसको सेंट फॉर फ्रेजल वर्ब, इसका मतलब होता है बुलाया जाना, ठीक है। तो उसको बुलाया गया यंग वुड कटर को और उसको रिवॉर्ड किया गया, रिवॉर्डेड यानी उसको पुरस्कृत किया गया। ट्वेंटी पीस ऑफ गोल्ड दिए गए, हैविंग बीन, और क्यों दिए गए? क्योंकि वो इतना अच्छा और दयालु था। Then he name the most beautiful fountain in the city after Taro, और उसके नाम पर ही गाँव में एक खूबसूरत सा फाउंटेन बनवाया जाता है जिसका नाम टारो रखा जाता है जी। This said the emperor was to encourage all children to honour and obey their parents. और ये कहा जाता है, राजा ने कहा कि ये सबको इनकरेज करेगा, सभी बच्चों को, कि वो अपने माता पिता को की आज्ञा माने और उनका सम्मान करे, ठीक है। और ये एक जापानी स्टोरी है। हमको करना ये है, स्टोरी को ध्यान से पढ़ना है, करेक्टर्स को भी, ठीक है। और करेक्टर में आए हुए जो भी वर्ड्स हैं उनको छोड़ना नहीं है, स्पेशली वोकैब को, greedily as it desiring more and more यानी लालच, लालचवश, ठीक है। इंटेंडेंट यानी planned, cricked derived, muttering speaking unclearly, sent for called, ठीक है। बाकी ये कुछ क्वेश्चन आंसर हैं, ये सभी आप देख लीजिएगा, ठीक है। एमसीक्यू वगैरह जो है थोड़ा और सिलेबस कंप्लीट हो जाए तब आपको कराया जाएगा, ठीक है। और कोई सजेशन देना हो मुझे बिल्कुल दीजिएगा, और यूट्यूब चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा। Thank you so much.